Everyone, welcome to our channel. Guys, आज यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Bengaluru electrical supply company limited के एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस नोटिफिकेशन का। गाइज यहाँ पर मेंशन किया गया apprentice training, apprenticeship training notification. तो गाइज ध्यान रखिएगा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ जो आपका टाइम मेंशन किया गया है उसमें 2020, 21, 22, ध्यान रखिएगा तीन साल का, यानी 2020 से लेकर के 2022 तक के कैंडिडेट्स को अलाउ किया गया है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। ठीक है, विजिबल नहीं है, कलर चेंज कर रहे हैं हम यहाँ पे, ध्यान रखिएगा। बेंगलुरु इलेक्ट्रिक सप्लाई यानी BESCOM, ध्यान रखेंगे BESCOM की रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है। किसकी है? BESCOM की। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा कि 2020 से लेकर के 2022 तक के जितने भी पासिंग आउट ग्रेजुएट हैं, जितने भी फ्रेशर्स ग्रेजुएट हैं, Diploma वाले ग्रेजुएट हैं, इन सभी के लिए एक रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के रिगार्डिंग। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं टोटल नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में। गाइस ध्यान रखिएगा, electrical electronics and electrical and electronics engineering के लिए 143, इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन के लिए 116, कंप्यूटर साइंस के लिए 36, इंफॉर्मेशन साइंस एंड इंजीनियरिंग 20, सिविल इंजीनियरिंग के लिए 5, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए यहाँ पे टोटल 5, यानी कि ग्रेजुएट की अगर मैं बात करूं तो ग्रेजुएट के लिए यहाँ पे 325 पोस्ट रखे गए, 325 पोस्ट। कंडीशन क्या है, 9000 रुपये आपका, 9 के आपका स्टाइपेंड रहेगा पर मंथ, कब तक, एक साल तक। ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं यहाँ पे Diploma वाले पे। तो Diploma में electrical, electronics communication, computer science, ये सिर्फ तीन ब्रांच एलिजिबल है और टोटल नंबर ऑफ पोस्ट रखा गया है यहाँ पे 75। ध्यान रखिएगा 75, स्टाइपेंड मिलेगी 8000, आपका एक साल की ट्रेनिंग रहेगी। अब आती है बात की रिक्वेस्टेड क्वालिफिकेशन क्या है। तो कोई भी ग्रेजुएशन पोस्ट के लिए अप्लाई करेगा उसके लिए कम से कम बीई, बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग रिक्वायर्ड है। ध्यान रखेंगे गवर्नमेंट के गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो या फिर आपका सेंट्रल गवर्नमेंट है। इसके अलावा Diploma वालों के लिए थ्री इयर्स का Diploma यहाँ पर रिक्वायर्ड है रिलेवेंट ब्रांच में। क्लियर रहेगा। चलिए नेक्स्ट आता है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर हम आपसे बात करें तो कैंडिडेट के पास बीई बीटेक का डिग्री होना चाहिए, सर्टिफिकेशन होना चाहिए, यानी पास आउट हो चुके हैं तो मार्कशीट के साथ साथ आपका डिग्री होना रिक्वायर्ड है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है रिजर्वेशन। तो रिजर्वेशन जो है आपका SC ST category and OBC category के स्टूडेंट्स को यहाँ पे रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाएगा according to norms of government. ठीक है, नेक्स्ट आता है मेडिकल मिनिमम जो फिजिकल स्टैंडर्ड है, तो बेसिक यानी कि आप अच्छे से सुन सकते हैं, अच्छे से आप बोल सकते हैं, यानी स्पीच और स्पीच और हियरिंग के लिए बोला गया है। एक साल की ट्रेनिंग रहेगी। सिलेक्शन प्रोसीजर की अगर मैं बात करूं तो सिलेक्शन प्रोसीजर में ध्यान रखिएगा जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है, क्वालिफिकेशन के मार्क्स के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। ठीक है, चलिए अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले आप बोर्ड पे बोर्ड पे रजिस्टर करेंगे। इसके अलावा आपको सबसे पहले जितने भी अप्रेंटिसशिप के लिए एप्लीकेशन होती है उसके लिए M H R D nats dot G O V dot in पर आपका कम से कम इनरोलमेंट होना चाहिए। इनरोलमेंट के बाद आप डायरेक्ट बोर्ड के थ्रू अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट आता है इंपॉर्टेंट डेट, तो ध्यान रखिएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस 15 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट रखा गया है 31 अक्टूबर। ध्यान रखेंगे 15 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट रखा गया है 31 अक्टूबर। इसके अलावा लास्ट डेट अप्लाई करने का आपका बैंगलोर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कंपनी में रखा गया है सेवेंथ ऑफ नवंबर। ये आपका एमएचआरडी पे रजिस्ट्रेशन का डेट है। नेक्स्ट आपका सेवेंथ ऑफ नवंबर रखा गया है BESCOM में अप्लाई करने का। लास्ट है आपका डिक्लेरेशन जो है आपका within seven days declaration official website पर दे दी जाएगी। क्लियर। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म भरने से तो आप directly boat students query at the rate boat S I P dot C O M पे आप जाकर के डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा K N placement at the rate boat S R P dot com पे आप जाकर के मेल कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम आने से। क्लियर रहेगा। अप्लाई कैसे करेंगे तो official website W W dot bescom dot Karnataka dot G O V dot in पर आप अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो गाइस जितने भी फ्रेशर ग्रेजुएट हैं, जितने भी डिप्लोमा ग्रेजुएट हैं, अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखना चाहते हैं, साथ ही साथ एक बैक सपोर्ट के रूप में के फॉर्म में अगर आप चाहते हैं कि कुछ आपका एक बेसिक इनकम भी हो जिससे कि आपकी पढ़ाई कंटिन्यू रहे, तो आपके लिए ये बेहतर साबित हो सकता है, ऑप्शन एक अच्छा बन सकता है। क्लियर रहेगा। तो गाइस ध्यान रखिएगा BESCOM का ये नोटिफिकेशन है। जितने भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले, सिविल इंजीनियरिंग वाले, इसके अलावा diploma electrical, electronics, computer science, सभी लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर रहेगा। एज क्राइटेरिया मैं बता दूं 18 से 25 रहेगा और साथ ही साथ रिलैक्सेशन जो है आपका गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से दिया जाएगा OBC and SC ST candidate को। ओके, तो गाइस ये था आपका BESCOM का नोटिफिकेशन। मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट और नए नोटिफिकेशन में। बने रहिए हमारे चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.